स्थाइप पर्मजी सिंग जंडे एवी एक बहुत बड़ा चम्तकार है गुरू प्यारेों इननों पेड़ दा कैंसर सी काफी फैले होया मेजर सरजरी कीती गई है दोजार नौवेच किमोथरपी कीती गई है दुबारा रिकर्णस हो गई पेड़ फेरे सुडो मिक्सिडोमा पेरिटुनाई कुंदी है ट्यूमर टाइप बहुत ख़दना कुंदी है पेड़ बहुत जिदा पत्थर होंदा एदा सुच जंदा है जो तो यह थे आये हैं ते काफी बुरी हाल से ना दी तो हुन मारत और साम में बेठे ने आलमस नामल है जिते ए चाह जीना भी मुश्कल हो गया सी हाथ पच्छान नी बुरी हाल सी क्यों केमत थारी बड़ी में की कीमत थारी पर लवाई कोई आराम नहीं सी उदेना के लग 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 पादा टीका सी तो एक लग लग दो टीके से बारां टीके लवाए उदेना कोई फरक निसे पिया तो मारत पता नहीं किने करोड़ां था ठीका लाया तो बिल्कुर ठीक हो गया है बहुत ज्यादा फरक था है हाँ जी वाई गुर्जी का खालसा वाई गुर्जी की फते हैं मेरी कैंसर दी प्रॉब्लम जो दो हीड़ नौदे बीच शुरू हो इसी जिस तरह डॉप साब ने दस्या है कि उस तो बाद मैं अपरेशन भी करवाया और उस तो बाद कीमो थ्रेपी भी हुई कि फिर रेगुलर ट्रीटमेंट चलदा रहा जिस दे नाल दो तिन साल ठीक रहां लेकिन उस तो बाद दुबारा तो जदो फिर प्रॉब्लम शुरू हो गई तो इननी ज्यादा अपर्टर ने दुबारा तो फिर कही जो एक एक लख दे इंजेक्शन बारा इंजेक्शन लगे उस दिना सारी जड़ा अपने श्री दिवाल चड़ गए और इननी ज्यादा वीकनेस हो गई कि उठना बैठना भी मुश्किल हो गया खाना पीना पहला ही बंद हो गया सी दि इत्थे मैं पहला भी आया करदा सी कदे कदे पर इत्थों बारे मेंनों पूरी तरह नौलेज नहीं सी ते उस दो बाद मेरे वड़े सिस्टर जी जाई जो इत्थे आंदे सन ते उनना ने मेंनों दस्या के उत्थे तुसी जाओ ते उत्थे बहौत संगत जो है वड़े लोग उनना दे दूर ठीक हों देने ते तुसी भी जाओ ते किसे तरीके मानियोग डॉक्टर बलवन सिंग जो इत्थों दे लो द्याना एकाई दे इंचार्ज ने उनना नों मिलके ते दस मिन्ट दा टाइम उनना ने लिया ते मैंनों मिलवाया और उस तोरां बाद उनना ले अंदर एडमिट होना चाहीदा है ते इस तरह बाहर किस तरह तोरे फिर दे हूँ ते जे मतलब इस ते इनी दूर चलके आ गए हूँ ता ए परमातमा दी बहुत वड़ी किरपा है ते हून जे इते आ गए हो तो वाई गरू ने जरूर मेहर करनी है तो उसी जरूर ठीक ह जाओंगे परमातमा दे नाल जुड़के वाई गरूदा पला फड़के ते नाम सिम्रण करो जाब सिम्रण करो ते बहुत संगत इते अंदी है जिना दे बहुत वड़े वड़े रोग ठीक हो जावेगा ते उस तो दो दिन बाद मेरी एक खुश्मत ही सी के दो दिन बाद ह स्राबा नगर विखे यो केम्प शुरू होना सी गा वो सिर्फ दो दिन बाद सी थे डॉक्ट साब ने मिनूं दस्या के उते केम्प दे बिच तुसी जाके नाम शिमरन करो जाब करो सेवा करो अते तुसी बहुत जल्दी ठीक हो जाऊंगे और मैं उनना दी गल एपले बन के वाई गुरू दे चरना दे नाल जोड़ गया अते मैं केम्प दे बिच उते नाम सिमरन किता अलकि मैं बैठ नहीं सी सगदा लेकिन फिर भी वाई गुरू ने मेहर किती नहीं बक्षिश किती के मैं पांच बजे उते जाके हाजरी परी गुरू चरना दे बिच अरदास कित तो मैंनू पहले दिन तो ही फर्क पहना शुरू हो गया और दूसरे दिन ही मैं उत्ते गुर्दवरा साब के कैम्प दे विच लंगर भी छक्या जो मैंनू बिलकुल रोटी वल देखन भी दिल नहीं सी करदा पाणी भी नहीं सी लगदा कुछ भी खापी नहीं सी सकदा और व समापती होई तो मैं पूरी तरह हैं परशादा शक सकदा सी बहुत मेर होई गुरू साब दी और उस तो बाद कुछ ही दिना दे विच जाद के मैं दस ग्यारा बज़े तो पहला उठी नहीं सी सकदा बिस्तरे तो लेकिन मैं पंदरा दिन दे विच विच अपने ओफिस भी जान लग विच याइन कर लिया और बहुत मेर किती गुरू साब ने बहुत बख्शिश किती है ते उस तो बाद थोड़े दिना बाद ही मतलब मैं नारमल हो गया कुछ में दे विच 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 और उस तो बाद मैं इस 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 इस्थान दे उते जो 386L माडल टाउन विख रोजाना हाजरी गुर्चरना देविच पार के मैं गुरू साफ देज अशिरवाद प्राप्त करदा रहा है गुरू साफ ने बहुत मेर किती है अगे तो अगे मेरते मेर करदे रहने रेगुलर और मेरी जो लाइफ है ओ नॉर्मल हुंदी गई और बेशक बिमारी अजे पूरी तरह नहीं गई पर मैं जो खाना पिना बिल्कुल नहीं से खाप की सकदा ओ खापी सकदा कर दे रुटीन दे जो कम जिम्मेवारी के बिलदारी है ओ निवा सकदा अपने बच्चे आं दे बेच रह सकदा जो की डाक्टरन ने अलड़ी जवाब देता होया सी ते इस दोरान मैं रोजाना इते हजरी परदा है गुरु साब दे उते मैंनो पूरा परोसा है चाहिब सरी गुरु गरंद साब जी दे उते परोसा करके ही मैं इते आया और उन्हाने पूरी वक्षिश किती मेरे थे और जो मेडिसन सी केमोत्रेपी जो इनने महंगे महंगे इंजेक्शन लगे सी गे उस दाब भी कोई असर नहीं सी होया तो सिर्फ इते आके गुरु बानी पढ़के सुनके नाम जिमरन करके बहुत फर्क पया और मैं अज नॉर्मल लाइफ जी बारे हाँ गुरु साब दी इननी वक्षिश है और मैं साथ संग जी नो बेंती करना चाना हाँ के साहिब सुरी गुरु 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 जी ते प्रोसर रखके पूरी शर्दा नाल जी असी एथे आये तो एथे सारे ही दुख जो रोग है वो मिट जान दे हन ते गुरु साब दीयां खुशियां सानू मिल जान दीयां हन सिर्फ एक शर्दा ते प्रोसेदी जरूरत है जो असी बहुत ज़ादा प्रोसा नहीं कर पान दे कई वरी ते यहां दो चार दिन दे विच ही असी उसदा रिजल्ट मंग दे हां जो ऐसा नहीं होना चाहिदा है गुरु साब ते प्रोसा रखना चाहिदा है क्योंकि बेमारी कई वरी इन्ही ज़ादा वदी है जिसनों जान लई टाइम भी लगदा है तो सो गुरु साब दी इन्ही वक्षिश हो जन दी है कि उसे विले तो फर्क पेना जुरूर शुरू हो जन दा है ते वाई गुरु बहुत मेर कर देने ते मेर्य वाई गुरु ने सब्सक्राइब्स आख कर सकते है सो मैं अपने पूरे परवार समेत परवार समेत मानियोग डॉक्टर वलवन सिंग जीदा तानवाद करना चानना हैं जिनना ने मिनू वाई गुरू दे चरना नाल जोड के ते इते मतलब लेंदा अते मैं अते गुरू साव ने एनी मेर किती के मेरी जिंदगी जो है बदल के दे रख देती ते मैं कुटान कुटान तानवाद ते शुक्राणा आधा कर दा हैं दन सायब शिरी गुम्रू गुर्ण साव जी दा जिनना ने अपने चरना भी बठाके अपने चरना नाल जोड के रख्या है मेरी जिंदगी बक्ष देती है अते बहुत किरपा किती है मैं अर्दास कर दहां कि मेरे ते अते सारी संगत से जो मिशन दे साहिबान में मेंबर साहिबान हन सारे अते मेर रखन तांकि हो मिशन नों गे विदा सकन और सारी संगत नों फाइदा जिड़ा है मिल सके जो बहुत चंगी तरीके देनाल मिशन दे सारे मेंबरांस जो है सारी संग रहेगा वाइगुर जी का खाल्सा वाइगुर जी की फते बहुत चड़ती कला वड़ी गाल एक है कि साधे तो पहले सेरे सफाई करते हैं साधे पांच बजे समागम शिरू हुंदा है नितने दा पाठ कि पाई सब पहले आ जान दे जोगर ते होन तो ही दा फस्स मैंटू भी सीन हीर सारी चत्र ठीक करने के स्वाई करने के बहुत बड़ी सेवा साध गुरू बख्षिया